Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सबका इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है स्टडी विद PN LODHA। जैसा कि साथियों मनोविज्ञान की जो मेगा टेस्ट सीरीज है, जिसमें आपके साइकोलॉजी के कक्षा 11 और 12 की जो किताबें चलती है एनसीईआरटी और rbse की, वहां से 333 प्रश्न लेकर आ रहा था। तो पहले भाग में हम 100 प्रश्नों को हल कर चुके थे। अब ये वाला जो भाग है, इस भाग में हम 101 से लेकर के एक, 200 तक के प्रश्नों को हल करेंगे। फिर अगले भाग में 201 से लेकर के 333 तक के प्रश्नों को हम हल करेंगे। तो दोनों लेवल के लिए काफ़ी ज़्यादा उपयोगी, मतलब ये 333 प्रश्न आप अगर कर लेते हो पूरे ही प्रश्नों को, तो फिर चारों किताबों को पढ़ने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है साइकोलॉजी की। तो चलिए शुरू करते हैं। दोनों लेवल के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, कहने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। देखते हैं साथियों प्रश्न संख्या 101 को।
तो देखिए ये जो आपका पार्ट सेकंड है एनसीईआरटी और rbse का, 101 से लेकर के 200 तक के जो प्रश्न हैं, अर्थात इस वीडियो में भी आज हम 100 प्रश्नों को हल करने वाले हैं। तो साथियों 100 प्रश्नों के दो वीडियो इससे हो जाएंगे। इसके बाद में एक दो या तीन दिन बाद वापस 100 और प्रश्नों का आपके वीडियो आ जाएगा। तो इस प्रकार 300 प्रश्न हो जाएंगे और एक वीडियो या तो 100 प्रश्न का ये रहेगा या फिर इसमें 33 प्रश्न और मैं जोड़ दूंगा। तो 333 कुल प्रश्नों की संख्या आपके rbse और एनसीईआरटी की किताबों में से हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या 101 से एक, अ, 200 तक के प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए प्रश्न संख्या 101, किस गोलार्ध द्वारा प्रमुख पेशी और संज्ञानात्मक कार्यों का नियंत्रण रहता है? बायां गोलार्ध, दायां गोलार्ध, दोनों और इनमें से कोई नहीं। तो हमारे मस्तिष्क में जो गोलार्ध है उस गोलार्ध का नाम बताना है जो पेशीय और जो हमारी संज्ञानात्मक मतलब ज्ञान से संबंधित और पेशीय क्रिया जो हम करते हैं उनका नियंत्रण। तो साथियों ये बाएं गोलार्ध में रहता है। स्क्रीनशॉट आप हर एक क्वेश्चन का चाहो तो ले सकते हो। प्रथम विकल्प आपका इसमें सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 102, ऐसा चिंतन जो मौलिक, आविष्कारशील और लचीला हो कहलाता है। अभिसारी चिंतन, तार्किक चिंतन, अपसारी चिंतन और काल्पनिक चिंतन। तो देखो जो चिंतन मौलिक होता है, आविष्कार जिसमें किए जाते हैं, लचीलापन जिसमें पाया जाता है, उसको अपसारी चिंतन के नाम से जाना जाता है। विकल्प नंबर आपका 3 सही है। इस अपसारी चिंतन को ही साथियों हम सृजनात्मक चिंतन भी कह सकते हैं। तो चलिए अब प्रश्न संख्या 103 पे आते हैं। 103, दो समान अवांछनीय लक्ष्यों के बीच द्वंद्व प्राय जिसका समाधान नहीं हो पाता कहलाता है। उपागम उपागम द्वंद्व, उपागम परिहार द्वंद्व, परिहार उपागम द्वंद्व और परिहार परिहार द्वंद्व। तो बताइए प्रश्न संख्या 103 में कौन सा विकल्प सही है? तो देखो प्रश्न 130 तीन में देखो पूरे ही 101 से लेकर के 200 तक के जो प्रश्न है इस वीडियो में सोल्व जरूर कर लेना एक बार, क्योंकि इनमें से यूँ मानो बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में फंसने वाले हैं। तो यहाँ जो राइट आंसर है वो रहेगा परिहार परिहार द्वंद्व। तो साथियों जो परिहार परिहार द्वंद्व होता है, हम दोनों, दो हमारे सामने आपदाएं होती है और हम दोनों को ही नहीं चाहते। अवांछनीय लक्ष्य मतलब जिनको हम प्राप्त करना नहीं चाहते हैं। तो विकल्प चार सही रहेगा 103 में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 104। किसी भी प्रश्न पर डाउट हो, हो सकता है 100 प्रश्न में एक दो क्वेश्चन इधर उधर थोड़े हो जाते हैं, ये मानवीय स्वभाव के कारण ऐसा होता है साथियों। कितनी ही कोशिश करो कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत गलती आपको मिल ही जाएगी। तो साथियों उसके लिए आप कमेंट कर सकते हो, अगर संशोधन करने योग्य चीज़ें होगी तो बिल्कुल संशोधन 100% किया जाएगा। प्रश्न संख्या 104, किसी उद्दीपक के पता लगाने की आवश्यक न्यूनतम तीव्रता कहलाती है। विभेदन, निरपेक्ष सीमांत, समंजन और इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन को स्टार कर लीजिए। कोई उद्दीपक अगर उसकी जो न्यूनतम सीमा होती है, न्यूनतम आवश्यक सीमा, तो उसको निरपेक्ष सीमांत के नाम से जाना जाता है। हमारे सामने कई सारे उद्दीपक होते हैं, उनको जो पता करने की एक निम्नतम सीमा है, अगर उससे कम सीमा हो जाए तो हम पता नहीं लगा पाएंगे। एक निश्चित सीमा होती है उसको ही निरपेक्ष सीमांत कहते हैं। तो 104 में दूसरा विकल्प है। नेक्स्ट अब बढ़ेंगे साथियों प्रश्न संख्या 105 की ओर। तो प्रश्न संख्या 105, यह विश्वास की निर्जीव वस्तुओं में जीवन जैसे गुण होते हैं और वे कार्य करने में सक्षम होते हैं कहलाता है। जीववाद, अहम केंद्रवाद, भाव प्रबोधन और उपलब्धि की आवश्यकता। तो देखो निर्जीव वस्तुओं में भी जीवन जैसे गुण होना और वो कार्य भी कर सके, जैसे एक पत्थर है, पत्थर भी कार्य कर सकता है, ये निर्जीव वस्तु। तो साथियों ऐसी सोच को जीववाद कहा जाता है, जिसको सजीव चिंतन भी आप कह सकते हो, जिसमें प्रत्येक वस्तु को जीवित माना जाता है। तो प्रथम विकल्प 105 में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 106 को देखेंगे। प्रश्न 106 है, नकारात्मक दबाव को कहा जाता है यूस्ट्रेस, न्यूस्ट्रेस, डिस्ट्रेस और इनमें से सभी। तो साथियों दबाव भी दो प्रकार का होता है, एक तो होता है नकारात्मक दबाव और एक होता है सकारात्मक दबाव। सकारात्मक दबाव को you stress कहते हैं और नकारात्मक दबाव को डी स्ट्रेस कहा जाता है। विकल्प नंबर आपका तीन सही है प्रश्न 106 में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 107। तो 107वां क्वेश्चन, ऐसे व्यक्ति जिनमें क्रोध, घमंड, अवसाद, आलस्य, असहायता की भावना अधिक होती है, किस प्रकार का व्यक्तित्व रखते हैं? राजसिक, तामसिक, सात्विक और इनमें से सभी। तो देखो ये जो राजसिक, तामसिक और सात्विक प्रकार के व्यक्तित्व हैं, इनमें से कौन से व्यक्तित्व की विशेषता है जो ऊपर अंकित की गई है? तो जिन लोगों में ज़्यादा क्रोध होता है, घमंड रहता है, उनमें अवसाद से ग्रस्त होते हैं, आलस्य उनमें पाया जाता है, दूसरों की सहायता नहीं करते हैं, ऐसे व्यक्तियों को साथियों तामसिक व्यक्तित्व के अंतर्गत रखा जाता है। किसके अंतर्गत? तामसिक। सेकंड विकल्प 107वें क्वेश्चन में सही है। अब हम प्रश्न संख्या 108 की तरफ बढ़ते हैं। तो आपके प्रश्न नंबर 108, ये देखिए 108वां क्वेश्चन, हेंज दुविधा किस सिद्धांत से संबंधित है? पियाजे का संज्ञानात्मक सिद्धांत, फ्रायड का मनोलैंगिक विकास सिद्धांत, कोहलबर्ग का नैतिक विकास सिद्धांत और बंडूरा का निरीक्षणात्मक सिद्धांत। तो सभी ने हेंज दुविधा का नाम सुन रखा होगा। हेंज, जिस प्रकार हेंज की स्टोरी है साथियों, इसमें क्या होता है, इनकी पत्नी बीमार हो जाती है जो मरने के ही कगार पे होती है। अब उनके लिए एक दवाई लेने जाता है जो दवाई उसकी पत्नी को बचा सकती है। उसके पास इतने पैसे नहीं हैं तो साथियों फिर वो सोचता है कि यार मैं दवाई चुराऊं या नहीं चुराऊं। तो ये है हेंज दुविधा सिद्धांत जो कि कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत से संबंधित है। विकल्प नंबर आपका तीन सही है एक सौ आठवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 109 को देखेंगे। तो चलिए 109वां क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा दबाव के कारण होने वाला सांवेगिक प्रभाव है? जी घबराना, बुखार आना, मन में डर होना और धूम्रपान करना। तो देखो दबाव के कारण धूम्रपान नहीं करते हैं, बुखार आना भी नहीं साथियों, बल्कि दबाव के कारण होने वाला संवेगिक प्रभाव पूछा गया है। तो संवेग क्या उत्पन्न होता है? मन में डर होना। जब हमारे ऊपर किसी चीज़ का दबाव होता है तो हमारे मन में डर उत्पन्न हो जाता है। और भय क्या है? एक संवेग है। तो 109 में आपका थर्ड विकल्प सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 110। तो 110वां क्वेश्चन आपके, बुद्धि के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? बुद्धि कई क्षमताओं का योग है। बुद्धि की मदद से व्यक्ति उद्देश्यपूर्ण कार्य करता है। बुद्धि की मदद से व्यक्ति विवेकशील एवं अमूर्त चिंतन करता है। और जिस व्यक्ति में जितनी अधिक बुद्धि होगी उसे वातावरण में समायोजन करने में उतनी ही अधिक कठिनाई होगी। तो इनमें से कौन सा कथन असत्य है साथियों? यहाँ पर पहला कथन, दूसरा कथन, तीसरा कथन तो सत्य है, लेकिन चौथा कथन आपका एक असत्य कथन है, क्योंकि अधिक बुद्धि होगी तो समायोजन करने में अधिक कठिनाई थोड़ी होगी, बुद्धि से वो समायोजन कर सकता है, इसलिए ये गलत है। बाकी व्यक्ति बुद्धि से विवेकशील और अमूर्त चिंतन करता है, उद्देश्यपूर्ण कार्य भी करता है और कई क्षमताओं के योग को बुद्धि भी कहा जाता है। तो ओनली चौथा विकल्प आपका इस क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 111, सीखने की प्रक्रिया सूझ की दृष्टि से निम्न में से कौन सी विशेषता गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिकों द्वारा निर्धारित नहीं की गई है? अधिगम की प्रकृति संज्ञानात्मक होती है, अधिगम की प्रकृति यंत्रवत होती है, अधिगम की प्रकृति लगभग स्थायी होती है और सूझ के लिए समस्यात्मक प्रकृति होना आवश्यक है। तो जो सूझ के सिद्धांत में जो चीज़ नहीं बताई गई है अधिगम के लिए, तो साथियों इन्होंने ये नहीं बताया है कि अधिगम की प्रकृति यंत्रवत होती है, क्योंकि यंत्रवत का मतलब होता है एक निश्चित तरीके से, और साथियों सूझ में तो कोई तरीका नहीं होता है, इसलिए आपका जो सेकंड विकल्प है ये इस क्वेश्चन में राइट है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 112 पे चलते हैं। तो आपके प्रश्न नंबर 112, टाइम जरूर लगेगा वीडियो में, लेकिन इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है कि भाई जो तैयारी करने वाला है उसको पता है कि कितना इंपॉर्टेंट है। बाकी आप नहीं देखना चाहते हो तो खुद का बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। 112वां क्वेश्चन, इनमें से कौन से विकल्प में दुर्भीति से संबंधित युग्म असंगत है? हवा से दुर्भीति एरोफोबिया, बंद जगह से दुर्भीति क्लाउस्ट्रोफोबिया, पानी से दुर्भीति हाइड्रोफोबिया और ऊंचाई से दुर्भीति पायरोफोबिया। तो साथियों दुर्भीति से संबंधित प्रश्न आपसे पूछा गया है, देखिएगा यहाँ पर चौथा विकल्प आपका सही है, क्योंकि ऊंचाई से दुर्भीति को पायराफोबियो, पायराफोबिया नहीं कहा जाता है। पायराफोबिया तो क्या होता है साथियों, आग से दुर्भीति होती है, आग से डर लगना, ठीक है। विकल्प नंबर आपका चार सही है, बाकी ये तीनों दुर्भीतियां बिल्कुल सही है। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न संख्या 113 को देखेंगे। आपके प्रश्न संख्या 113 है, व्यक्तित्व के विकास को प्रभावित करने वाले जैविक कारकों में सम्मिलित नहीं है। शारीरिक संरचना, स्वास्थ्य, अंतःस्रावी ग्रंथियां और पालन पोषण का प्रभाव। तो साथियों तीन ऐसे विकल्प है जो जैविक कारक है, लेकिन एक विकल्प जैविक कारकों में नहीं रहेगा। तो जो शारीरिक संरचना है, स्वास्थ्य है और अंतःस्रावी ग्रंथियां है, ये तीनों जैविक कारक है, लेकिन पालन पोषण का प्रभाव जैविक कारक न होकर के पर्यावरणीय कारक है साथियों। तो विकल्प नंबर आपका चार यहाँ पर सही है प्रश्न संख्या 113 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 114 पे आते हैं। तो 114वां क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा उच्च बुद्धि का संकेत है? एक बुद्धि लब्धि परीक्षण के 110 अंक अर्जित करना, याद करके पता बताना, समान गलतियों को किसी कार्य के पश्चात पृष्ठ पोषण का अवसर मिलने पर दोबारा नहीं करना और उच्च श्रेणी प्राप्तांक प्राप्त करना। तो देखो उच्च बुद्धि का संकेत ये नहीं होता है कि उच्च श्रेणी प्राप्तांक प्राप्त करना। कई बार देखा होगा कि सामान्य बुद्धि बालक भी उच्च श्रेणी के प्राप्तांक प्राप्त कर लेता है। साथियों इसका राइट आंसर है तीसरा विकल्प, पहले पे भी मत जाओ 110 आईक्यू देख करके, यहाँ राइट आंसर थर्ड विकल्प है। समान गलतियों को जब आप कोई गलती कर देते हो किसी कार्य के पश्चात पृष्ठ पोषण का अवसर मिलने पर दोबारा नहीं करना। किसी कार्य में कोई गलती कर दी, पृष्ठ पोषण मिला मतलब बता दिया कि ऐसी ये ऐसा होगा, गलती मत करो, और दोबारा आप गलती नहीं करते हो तो मतलब आज में आप में क्या है, उच्च बुद्धि है। विकल्प नंबर आपका थर्ड सही है एक सौ चौदहवें प्रश्न में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 115, साधारण मानसिक दुर्बलता के अंतर्गत सम्मिलित करेंगे। 50 से 70 आईक्यू, 30 से 50 आईक्यू, 15 से 30 आईक्यू और 0 से 15 आईक्यू। तो जो देखो जो आईक्यू बुद्धिलब्धि के बारे में बताया गया है, तो साधारण मानसिक दुर्बलता के अंतर्गत कितनी आईक्यू मानी जाती है? राइट आंसर है आपके 50 से 70 की जो, के बीच की जो आईक्यू है, बुद्धिलब्धि है साथियों, उसको साधारण मानसिक दुर्बलता के अंतर्गत रखा जाता है। बाकी आपके 70 से लेकर के 90 तक तो फिर पिछड़ा बालक, और 90 से फिर यहाँ पर आपके 100 तक लगभग यूँ मान के चलो कि भाई वो सामान्य बालक हो गया। तो फर्स्ट विकल्प आपके 115वें में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 116। एक बालक नवीन पुस्तक चाहता है, लेकिन माता पिता अपनी कमजोर आर्थिक स्थिति के कारण पुस्तक दिलाने में असमर्थ है। बालक अपनी फटी पुरानी पुस्तक से ही संतोष अनुभव करता है और शांत व प्रसन्न रहता है। यह उदाहरण है समायोजन का, अधिगम का, प्रेरक का और इनमें से कोई नहीं। तो बालक चाह रहा है कि मुझे नई पुस्तक मिले, लेकिन माता पिता की स्थिति खराब है, पुस्तक नहीं ले पाते हैं, तो पुरानी पुस्तकों से ही खुश रह लेता है। वो क्या कर रहा है, इस तरीके में समायोजन कर रहा है साथियों, ठीक है। विकल्प नंबर आपका एक सही है प्रश्न 116 में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 117। बुद्धि के सिद्धांतों में पिंडक का अर्थ है बुद्धि के द्वारा एक सामान्य एवं संगठित क्षमता से समाधान किया जाता है। बुद्धि में स्वतंत्र रूप से क्रियाशील होने वाली बहुत सारी पृथक पृथक मानसिक क्षमताएं सम्मिलित होती है। दोनों सही है और इनमें से कोई नहीं। तो देखो बुद्धि के जो भाग होते हैं, यहाँ पर दो भागों में बांटा गया है सिद्धांतों को। एक तो होता है पिंडक और एक होता है विभाजक। जो पहला विकल्प है सामान्य एवं संगठित क्षमता, ये पिंडक के अंतर्गत रहती है। बहुत सारी पृथक पृथक मानसिक क्षमता ये विभाजक के अंतर्गत रहती है साथियों, ठीक है। इस फैक्ट को अच्छी तरह से याद रखना। विकल्प नंबर आपका पिंडक में संगठित क्षमता रहेगी, विकल्प एक सही है 117 में। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर 118 पे आते हैं। आपके प्रश्न संख्या 118 आपको इधर मिलेगी, ये देखिएगा। देखना, सिर उठाना, बैठना तथा चलना किस प्रकार के सीखने का उदाहरण है? गामक अधिगम, ज्ञानात्मक अधिगम, संवेदनात्मक अधिगम और उपयुक्त सभी। तो बालक देख रहा है, सिर उठा रहा है, बैठ रहा है, चल रहा है, ये ज्ञान और संवेदना नहीं है साथियों, बल्कि ये गत्यात्मक या गामक विकास है। तो फिर गामक अधिगम वाला जो विकल्प है 118 में, वो सही आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 119। 119 है, स्वप्नों के अध्ययन के आधार पर मानसिक विकृति की जांच किस विधि में होती है? व्यवहारात्मक चिकित्सा, मनोविश्लेषणात्मक चिकित्सा, व्यक्ति केंद्रित चिकित्सा और संज्ञानात्मक चिकित्सा। तो साथियों सभी ने स्वप्न का नाम आते ही आपके फ्राइड माइंड में आ गया होगा, और इन्होंने कौन सी विधि दी थी? मनोविश्लेषणात्मक विधि या मनोविश्लेषणात्मक चिकित्सा। इसमें ही स्वप्नों के अध्ययन के आधार पर यह देखा जाता है कि व्यक्ति मानसिक रूप से कितना विकृत है या नहीं है। तो आपके 119 में सेकंड विकल्प सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 120।
प्रश्न नंबर 120 है आपके साथियों, ये देखिएगा प्रश्न संख्या 120 को थोड़ा बड़ा है। आइंजेक के मनस्तापिता प्रकार के व्यक्तित्व में कौन से गुणों की अधिकता होती है? ये समाज सेवी, मिलनसार, प्रेमी और मृदुभाषी होते हैं। ये एकांत में रहना पसंद करते हैं, कम बोलते हैं, दूसरों से दूरी बनाकर रखना पसंद करते हैं। ये भावनाओं की कमी से ग्रस्त होते हैं, आक्रामक होते हैं, समाज विरोधी होते हैं और अहम केंद्रितता जैसी समस्याएं रहती है। या धार्मिक, दूसरों के विचारों को जल्दी समझ लेते हैं और लोगों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। तो मैं कह देता हूं आपको ये क्वेश्चन अगर कहीं पर भी मिल जाए N C E R T R B S E के अलावा तो गारंटी साथियों। देखिए प्रश्न संख्या 120 में राइट आंसर है विकल्प नंबर 3, जो मनस्तापिता प्रकार आइंजेक ने बताया है अपने सिद्धांत में, अंतर्मुखता बहिर्मुखता भी बताया है और एक मनस्तापिता भी बताया है। तो इसमें इन्होंने बताया कि जो लोग भावनाएं जिनमें कम पाई जाती है, आक्रामक व्यवहार रखते हैं, समाज विरोधी कार्य करते हैं, खुद पर ही केंद्रित होते हैं, तो साथियों इस प्रकार के व्यक्तियों को इन्होंने मनस्तापिता में शामिल किया है। थर्ड विकल्प 120 में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 121। एक सौ इक्कीसवां क्वेश्चन, अधिगम एवं परिपक्वता के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? यदि मानव विकास केवल परिपक्वता से होता तो मनुष्य केवल निम्नतम तक ही सीमित रह जाता। वंशक्रम संभाव्य क्षमता की सीमा के कारण बालक एक निश्चित सीमा से आगे तक विकसित हो सकते हैं। बालक विकास की दृष्टि से जब सीखने के लिए तैयार नहीं है तब भी वह अधिक प्रयास द्वारा सीख सकते हैं और बालक की अंतर्निहित शक्तियों को बिना समय विचारे विकसित करने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। समझ लो, थोड़ा टाइम लग जाएगा भले इस क्वेश्चन में, लेकिन समझो, सोचो और फिर जवाब दो, क्योंकि यहाँ पर मैं नहीं समझाऊंगा, एग्जाम में कोई समझा में, समझाने आपको नहीं आएगा, समझ में आए नहीं आए आपके ऊपर डिपेंड करती है ये चीज़ें। तो राइट आंसर इसका है साथियों, अधिगम और परिपक्वता के बीच में सबसे सही कथन है कि मानव विकास यदि परिपक्वता से होता तो मनुष्य निम्नतम तक ही सीमित रह जाता, क्योंकि विकास का संबंध परिपक्वता से नहीं होता है साथियों, विकास तो आजीवन पर्यंत चलता रहता है। इसलिए आपका जो प्रथम विकल्प है ये बिल्कुल सही कह रहा है, क्योंकि केवल परिपक्वता से नहीं हो रहा है। प्रथम विकल्प आपके 121वें क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न संख्या 122 को। तो चलिए 122वां क्वेश्चन, कौशल को कैसे अर्जित किया जा सकता है? अनुवांशिकता से, प्रशिक्षण एवं अनुभव से, साक्षात्कार से और परामर्श से। तो साथियों हमें किसी भी चीज़ में कौशल अर्जित करने के लिए साक्षात्कार, परामर्श या अनुवांशिकता जरूरी नहीं है, बल्कि उसके लिए हमें प्रशिक्षण लेना होगा और उस चीज़ का अनुभव करना होगा, तब जाके कहीं हम उस चीज़ में कुशलता प्राप्त कर सकते हैं। देखा होगा आपने कई लोगों में कई ऐसे ऐसे टैलेंट होते हैं, भले उन, ए, उनका वंशानुक्रम कैसा ही हो, भले ही उनमें दिमाग थोड़ा सा हाई क्वालिटी का हो या मत हो, लेकिन साथियों फिर भी उनमें कुछ क्वालिटियाँ होती है। ये प्रशिक्षण और अनुभव से आता है कौशल। तो विकल्प नंबर आपका 2 सही है 122 में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 123, निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया का निष्पादन प्रकार के बुद्धि परीक्षण का उदाहरण नहीं है? घन का निर्माण करना, ब्लॉक को छेद में फिट करना, चित्रों के टुकड़ों को जोड़ना और सरल गणितीय समस्याएँ हल करना। तो देखो, निष्पादन परफॉर्मेंस टेस्ट में घन निर्माण करना आ जाता है, ब्लॉक का छेद फिट करना आ जाता है, चित्रों के टुकड़ों को जोड़ना आ जाता है, लेकिन सरल गणितीय समस्या हल करना ये निष्पादन में नहीं आएगा साथियों, लर्निंग में आएगा ये तो, इसलिए ये एक गलत उदाहरण है। विकल्प नंबर आपका चार सही है एक सौ तेईसवें प्रश्न में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या एक सौ चौबीस, केटल के अनुसार तरल बुद्धि का अधिकतम विकास होता है शैशवावस्था में, बाल्यावस्था में, किशोरावस्था में और वृद्धावस्था में। तो देखो आरबी केटल, रेमंड केटल ने जो बताया है तरल बुद्धि और ठोस बुद्धि का सिद्धांत इन्होंने दिया था, जिसमें इन्होंने बताया था तरल बुद्धि जो कि वंशानुक्रम से सर्वाधिक प्रभावित होती है साथियों, जबकि ठोस बुद्धि वातावरण से अधिक प्रभावित होती है। तरल बुद्धि का सर्वत सर्वाधिक विकास किशोरावस्था में इन्होंने बता रखा है कि किशोरावस्था में होता है। थर्ड विकल्प एक सौ चौबीसवें में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 125, सहभागी प्रेक्षण में प्रेक्षणकर्ता सक्रिय रूप से सक्रिय सदस्य के रूप में संलग्न होता है, दूर से प्रेक्षण करता है, अशाब्दिक व्यवहारों का परीक्षण करता है और परामर्श देता है। तो सहभागी मतलब साथ में भाग लेकर, तो साथियों जो प्रेक्षण करता है या अवलोकन करता होता है वो सहभागी प्रेक्षण में सक्रिय रूप से सक्रिय सदस्य बन जाता है और प्रेक्षण करता है। तो विकल्प एक सही है 125वें प्रश्न में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 126, प्रतीक, निरर्थक पद, शब्दों की सूचियां इत्यादि सम्मिलित किए जाते हैं। वाचिक अधिगम में, कर्मिक अधिगम में, संरचनावाद में और क्रियात्मक अधिगम में। देखो प्रतीक, निरर्थक पद, शब्दों की सूचियां मिल रहा है ना, तो साथियों ये वाचिक अधिगम के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत आता है ये? वाचिक अधिगम के अंतर्गत। विकल्प एक सही है 126वें प्रश्न में। नेक्स्ट हम देखते हैं प्रश्न संख्या 127 को। तो 127वां क्वेश्चन, फ्रायड का मत था कि स्वप्न का उद्देश्य है इच्छाओं की पूर्ति करना, आरंभिक अनुभूतियों का प्रत्याहन, सर्जनात्मक चिंताओं की अभिव्यक्ति करना और स्मृति की वृद्धि करना। तो जो हम स्वप्न देखते हैं इसका उद्देश्य क्या होता है? हमें रात में कई सपने कई सारे सपने आते हैं, सब देखते हो साथियों सपनों को, किसी को याद रह जाता है तो किसी को नहीं रहता है, वो अलग चीज़ हो जाती है। देखो स्वप्न देखने का मुख्य उद्देश्य माना जाता है, इसमें व्यक्ति जो अतृप्त या अधूरी इच्छाएं हैं उनकी पूर्ति स्वप्न के माध्यम से करता है, इसलिए आपका प्रथम विकल्प एक सौ सत्ताईसवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 128, एक अनुक्रिया का अनुसरण करती घटना जो अनुक्रियाओं के घटित होने की प्रवृत्ति को शक्ति दे को कहा जाता है। तर्कना, प्रबलन, विश्वसनीयता और समाकृति। तो देखो प्रश्न संख्या 128 में सही आंसर देना है।
जब कोई भी अनुक्रिया का आप अनुसरण करती घटना जो अनुक्रिया के घटित होने की प्रवृत्ति को शक्ति दे, मतलब जो अनुक्रिया है उसमें और अच्छी तरह से कुछ चीज प्लस पॉइंट हो, तो साथियों उसको प्रबलन कहा जाता है। क्योंकि प्रबलन में क्या होता है, किसी भी चीज़ के लिए साथियों हमें पुनर्बलन मिलता है और हम उस चीज़ को आसानी से सीख जाते हैं, तीव्र गति से सीखते हैं। तो सेकंड विकल्प एक सौ अट्ठाईसवें में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ उनतीस, किस अवस्था में आक्रामक व धारणात्मक व्यक्तित्व विकसित होता है? मुखावस्था, गुदावस्था, लैंगिक अवस्था और अव्यक्ता अवस्था। तो आक्रामक और धारणात्मक व्यक्तित्व, साथियों ये जो मनोलैंगिक विकास का सिद्धांत दिया था फ्रायड ने, उसी में इन्होंने बताया था कि बालक में आक्रामक और धारणात्मक अवस्था गुदावस्था को कहते हैं, जो कि इस सिद्धांत की सेकंड स्टेज है साथियों। सेकंड विकल्प आपके एक सौ उनतीसवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 130, समीप दूराभिमुख सिद्धांत के अनुसार विकास बाहर से केंद्र की ओर होता है, सिर से पैर की ओर होता है, केंद्र से बाहर की ओर होता है और पैर से सिर की ओर होता है। तो साथियों देखो, जो मस्तकोन्मुखी विकास क्रम है उसमें विकास सिर से पैर की ओर होता है और जो दुराभिमुख सिद्धांत इसमें विकास केंद्र से बाहर की ओर होता है। तो थर्ड विकल्प आपके 130वें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 131, जीन पियाजे के अनुसार वह अवस्था जिसमें बच्चे संसार को शब्दों, प्रतिमाओं और रेखांकन से प्रस्तुत करते गए किंतु तार्किक रूप से संक्रिया नहीं कर पाते हैं, कौन सी है? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, संवेदी प्रेरक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। तो प्रश्न 131 में राइट आंसर दीजिए। चार अवस्थाएं जो बताई है इसमें देखो यहाँ पर तार्किक रूप से संक्रिया नहीं कर रहा है तो न तो मूर्त रहेगा ना औपचारिक रहेगा। अब यहाँ पर संसार को बालक शब्दों, प्रतिमाओं, तो साथियों रेखांकन करना ये पूर्व संक्रियात्मक में होता है, न कि संवेदी प्रेरक में। प्रथम विकल्प एक सौ इकतीसवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 132 पे आते हैं। तो चलिए प्रश्न संख्या 132 को देखेंगे। एक सौ बत्तीसवां क्वेश्चन, ऐसा अधिगम जिसमें ऐच्छिक अनुक्रियाएं उनके परिणामों द्वारा नियंत्रित रहती है, कौन सा सिद्धांत है? प्राचीन अनुबंधन का सिद्धांत, क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत, गेस्टाल्टवाद का सिद्धांत और प्रयास व त्रुटि का सिद्धांत। तो देखो जो ऐच्छिक अनुक्रिया मतलब क्या हुआ, जो हमारी इच्छा से अनुक्रियाएं करते हैं उसके परिणामों द्वारा नियंत्रित रहे तो उसको क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत कहते हैं। जैसे मान लीजिए आप तैयारी कर रहे हो तो आपकी जो ये अनुक्रिया हो रही है ऐच्छिक, खुद की इच्छा से कर रहे हो तैयारी, लेकिन ये उसके परिणाम द्वारा नियंत्रित है। मान लीजिए यूँ कह दे कि भाई खूब तैयारी करो, खूब तैयारी करो और लास्ट में कि भाई नौकरी लगाना छोड़ दिया है, तो साथियों नौकरी लगाना छोड़ दिया ये चीज़ होते ही हम तैयारी करना बंद कर देंगे, लेकिन उसका परिणाम हमें पता है कि हमें ऐसे हमारी लाइफ में क्या क्या चेंजेस जिससे आ सकते हैं। तो उसके परिणामों द्वारा ऐच्छिक अनुक्रिया अगर यहाँ पे नियंत्रित रहे तो उसको क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत कहेंगे, जो कि स्किनर के द्वारा दिया गया था। तो चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 133 पर। 133वां प्रश्न, निम्न में से कौन सा निहितार्थ पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत से नहीं निकाला जा सकता? बच्चों की अधिगमनात्मक तत्परता के प्रति संवेदनशीलता, व्यक्तिगत भेदों की स्वीकृति, खोजपूर्ण अधिगम और शाब्दिक शिक्षण की आवश्यकता। तो देखो, पियाजे ने अपना संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में व्यक्तिगत भेदों को भी स्वीकारा है, खोजपूर्ण अधिगम भी माना है और बच्चों की अधिगमनात्मक तत्परता के प्रति संवेदनशीलता भी बताई है। लेकिन साथियों, शाब्दिक शिक्षण की आवश्यकता इन्होंने ऐसा कोई उल्लेख नहीं किया है, इसलिए 133वें क्वेश्चन में आपके जो चौथा विकल्प है वो ही सही रहेगा। तो चलिए अब आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 134 की ओर। प्रश्न नंबर 134, एरिक्सन के सिद्धांत की वह कौन सी अवस्था है जिसमें किशोर इस तरह के द्वंद्वों का सामना करते हैं कि वह कौन है, वे क्या है और जीवन में वह कहाँ जा रहे हैं? तो प्रश्न नंबर 134 में विकल्पों को देखिए। विश्वास बनाम अविश्वास, उपक्रम बनाम ग्लानि, पहचान बनाम भूमिका संभ्रम और संपूर्णता बनाम निराशा। तो प्रश्न संख्या 134 में सही विकल्प का चुनाव कीजिए साथियों। देखिए, एरिक्सन ने जो आठ अवस्थाएं बताई है अपने मनोसामाजिक विकास के सिद्धांत में, इसमें किशोर, किशोर का मतलब किशोर अवस्था, तो किशोर अवस्था से संबंधित जो अवस्था है वो है पहचान बनाम भूमिका संभ्रम। साथियों, इस अवस्था में बालक ये सोचता है कि भाई वो कौन है, क्या है, जीवन में उसका क्या स्थान है, कहाँ जा रहा है, इत्यादि चीज़ें इसी अवस्था में वो सोचता है। तो विकल्प नंबर आपका तीन सही है एक सौ चौंतीसवें प्रश्न में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 135 को देखेंगे। मानसिक संरचनाएं जो चिंतन के निर्माण प्रखंड है, जीन पियाजे ने इसके लिए किस शब्द का प्रयोग किया है? समावेशन, आत्मसातकरण, स्थानीकरण और स्कीमा। तो साथियों, चिंतन के निर्माण प्रखंड है मतलब चिंतन जिनके माध्यम से किया जाता है, मानसिक संरचनाएं। तो साथियों, इसके लिए जीन पियाजे ने स्कीमा शब्द का प्रयोग किया है। किस शब्द का? स्कीमा शब्द का इन्होंने प्रयोग किया है। तो 135वें में आपके चौथा विकल्प बिल्कुल सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 136 देखेंगे। ऐसा चिंतन जो समस्या के एक सही समाधान की ओर निर्देशित होता है कहलाता है अपसारी चिंतन, द्विपार्श्विक चिंतन, पार्श्विक चिंतन, सादृश्यवादी चिंतन और अभिसारी चिंतन। तो ये जो चिंतन के चार प्रकार बताए गए हैं, इनमें से सही विकल्प का आपको चुनाव करना है। जिस चिंतन में हम मात्र एक सही समस्या, ए, मतलब एक समस्या का एकमात्र सही समाधान निकालने की ओर कोशिश करें तो उसको अभिसारी चिंतन कहते हैं। जबकि अपसारी चिंतन में क्या होता है, खुद की तरफ से फैक्ट को ऐड कर दिया जाता है चिंतन करने में। तो विकल्प नंबर आपका चार सही है एक सौ छत्तीसवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट अब देखेंगे प्रश्न संख्या एक सौ सैंतीस को। तो चलिए प्रश्न नंबर एक सौ सैंतीस ये देखिएगा।
जीन पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास निम्न में से किसके द्वारा समर्पित होता है? सहयोगात्मक अधिगम के द्वारा, संगत में सुयोजित परीक्षाओं का आयोजन, एक समृद्ध और विविधतापूर्ण वातावरण उपलब्ध करना और पारंपरिक पद्धतियों को सुदृढ़ करना। तो जीन पियाजे ने अपने सिद्धांत में बताया है कि भाई जो बालक का संज्ञानात्मक विकास है, सर्वाधिक संज्ञानात्मक विकास तब होगा जब बालक को हम एक समृद्ध और विविधतापूर्ण वातावरण उपलब्ध करा सकेंगे, क्योंकि समृद्ध और विविधतापूर्ण वातावरण ही बालक को अच्छे से संज्ञानात्मक विकास कर सकता है। थर्ड विकल्प एक सौ सैंतीस में सही है। साथियों एक सौ अड़तीसवां क्वेश्चन, बालक में पुरुष या महिला होने की समझ आती है एक वर्ष की उम्र में, तीन वर्ष की उम्र में, पाँच वर्ष की उम्र में और आठ वर्ष की उम्र में। तो मतलब प्रश्न संख्या 138 में आपसे पूछा जा रहा है कि भाई कितने वर्ष की उम्र में बालक को ये पता चल जाता है कि भाई वो पुरुषत्व रखता है या स्त्रीत्व। तो साथियों इस चीज़ की समझ उसमें तीन वर्ष में विकसित होने लग जाती है। विकल्प नंबर आपका दो सही है एक सौ अड़तीसवें प्रश्न में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या एक सौ उनचालीस को देखेंगे। तो आपके एक सौ उनचालीसवां क्वेश्चन, बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र का अर्थ है बच्चों को नैतिक शिक्षा देना, बच्चों को शिक्षक का अनुगमन और अनुकरण करने के लिए कहना, बच्चों की अभिव्यक्ति और उनकी सक्रिय भागीदारी को महत्व देना और बच्चों को पूर्ण रूप से स्वतंत्रता देना। तो प्रश्न संख्या एक सौ उनचालीस में राइट आंसर बताइए, इनमें से बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र का अर्थ किससे लिया जाएगा? साथियों नैतिक शिक्षा देने से ही बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र नहीं हो जाता है, बल्कि अगर आप उनको पूर्ण रूप से स्वतंत्रता दोगे तो ये भी बालक फिर क्या होता है, उद्दंडी बालक हो जाता है। वो पूर्ण रूप से स्वतंत्रता आप नहीं दे सकते, बल्कि उनको अभिव्यक्ति और उनकी सक्रिय भागीदारी को आप ज़्यादा महत्व दोगे तो बिल्कुल वो एक बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र का अर्थ लिया जाएगा। थर्ड विकल्प एक सौ उनचालीस में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 140, अपने परिप्रेक्ष्य व किसी दूसरे के परिप्रेक्ष्य के बीच भेद न कर पाने की अयोग्यता की ओर संकेत करती है। अहम केंद्रवाद, जीववाद, स्मृति लोप और स्वतः पुनः प्राप्ति। तो साथियों जीववाद में तो जीववाद में तो क्या होता है, सभी चीज़ों को जीवित माना जाता है, बल्कि जो अपने परिप्रेक्ष्य मतलब खुद के और दूसरे के परिप्रेक्ष्य में यदि आप भेद नहीं कर सकते हो तो उसको अहम केंद्रवाद के नाम से जाना जाता है, न कि स्मृति लोप। स्वतः पुनः प्राप्ति साथियों कोई अलग तथ्य होता है, इसमें क्या होता है, अनुबंधन का विलोपन जब हो जाए लेकिन कुछ समय बाद यदि वापस अनुबंधन अपना आप आ जाए तो उसको स्वतः पुनः प्राप्ति कहते हैं। प्रथम विकल्प एक सौ चालीसवें में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 141, कक्षा अध्यापक ने राघव को अपनी कक्षा में अपने कीबोर्ड पर स्वयं द्वारा तैयार किया गया मधुर गीत बजाते हुए देखा।
कक्षा अध्यापक ने विचार किया कि राघव में डैश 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 बुद्धि उच्च स्तरीय थी। शारीरिक गतिबोधक बुद्धि, संगीतमय बुद्धि, भाषाई बुद्धि और स्थानिक बुद्धि। तो देखो वो खुद के द्वारा जो तैयार किया हुआ जो संगीत है उसको बजा रहा था, गीत बजा रहा था, तो मतलब उसमें कौन सी ज़्यादा बुद्धि है? संगीतमय बुद्धि उसमें अधिक है। विकल्प नंबर आपका दो सही है एक सौ इकतालीसवें प्रश्न में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या एक सौ बयालीस। तो चलिए प्रश्न नंबर एक सौ बयालीस पे आते हैं। एक सौ बयालीसवां क्वेश्चन है साथियों, किसी स्थिति के कारण उत्पन्न द्वंद्व जिसके सकारात्मक व नकारात्मक दोनों ही पक्ष है, वह व्यक्ति जो समान लक्ष्य द्वारा विकर्षित एवं आकर्षित है, दुविधा की अनुभूति का प्रदर्शन करता है, द्वंद्व का कौन सा प्रकार है? तो देखो सकारात्मक भी पक्ष है उसका और उसका नकारात्मक भी पक्ष है। मतलब सकारात्मक का मतलब तो फिर उसको क्या कहा जाएगा? उपागम, और नकारात्मक का मतलब परिहार। तो साथियों यहाँ पर हो रहा है आपके उपागम परिहार द्वंद्व। विकल्प नंबर आपका दो सही है एक सौ बयालीसवें प्रश्न में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या एक सौ तियालीस। तो चलिए एक सौ तियालीसवां क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है। प्रश्न नंबर एक सौ तियालीस है, प्राथमिक विद्यालय शिक्षक को अपने शिक्षार्थियों को अभिप्रेरित करने के लिए निम्नलिखित में से किस रणनीति को अपनाना चाहिए? पहला विकल्प, प्रत्येक गतिविधि के प्रेरक को प्रेरक के रूप में प्रोत्साहन, पुरस्कार और दंड का उपयोग करें। बच्चों को उनकी रुचियों के अनुसार अपने लक्ष्य निर्धारित करने और उन्हें पाने में उद्यम में सहायता करें। पूरी कक्षा के लिए उन्हें मानक लक्ष्य निर्धारित करना और उनकी उपलब्धि के आकलन के लिए कठोर मानदंड निर्धारित करना, या प्रत्येक शिक्षार्थी में अंक लाने की प्रतिस्पर्धा को प्रोत्साहित करना। तो देखो सबसे अच्छा जो रण, सबसे अच्छी जो रणनीति है प्राथमिक स्तर के बालकों को अभिप्रेरित करने के लिए वो है साथियों कि बच्चों को जो उनकी रुचियां हैं उनके अनुसार ही लक्ष्य निर्धारित करने के लिए कहें और उन लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए उन बच्चों की सहायता करें। सेकंड विकल्प एक सौ तियालीसवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट देखेंगे प्रश्न संख्या एक सौ चौवालीस को। तो आपके प्रश्न संख्या एक सौ चौवालीस है, निम्न में से कौन सा आकलन करने का सर्वाधिक उपयुक्त तरीका है? आकलन शिक्षण अधिगम में अंतर्निहित प्रक्रिया है। आकलन एक शैक्षणिक सत्र में दो बार करना चाहिए, एक तो शुरू में और दूसरा अंत में। आकलन शिक्षक के द्वारा नहीं बल्कि किसी बाह्य एजेंसी के द्वारा करना चाहिए और आकलन सत्र की समाप्ति पर करना चाहिए। तो साथियों ये जो दूसरा है, तीसरा है, जो चौथा विकल्प है ये गलत है। सही विकल्प है आकलन शिक्षण अधिगम में अंतर्निहित प्रक्रिया होती है, उसमें ही निहित। शिक्षण अधिगम मतलब बच्चों को जब हम पढ़ाते हैं तो उसी समय आकलन भी किया जाना चाहिए उसी के साथ में, ठीक है। विकल्प एक सही है, ऐसा नहीं कि दो ही बार करो या बाह्य एजेंसी को बुलाओ या सत्र की समाप्ति पे करो, ये गलत होते हैं। विकल्प नंबर आपका एक सही है एक सौ चौवालीसवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 145 को देखेंगे तो आपके 145वां क्वेश्चन इधर मिल जाएगा।
निम्न में से कौन सा हमारे इंद्रिय सुख की इच्छाओं का भंडार गृह है? इदम अहम, सूक्ष्म अहम, परम अहम। तो साथियों जो इंद्रिय सुख हमारा होता है इसका भंडार गृह हमारा इड या इदम होता है। क्या होता है? इड या इदम। विकल्प आपका एक सही है 145वें क्वेश्चन में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 146, स्वप्न निद्रा से किसका संबंध है? सेतु या पोन्स का, सेरिबेलम का, मेरु रज्जु का और मध्य मस्तिष्क का। तो ये क्वेश्चन तो मैंने पिछले टेस्ट में भी लिया था साथियों। स्वप्न निद्रा का संबंध आपके सेतु या पोन्स से होता है। विकल्प एक सही है 146वें क्वेश्चन में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 147 पर। एक सौ सैंतालीसवां क्वेश्चन है, बालक के विकास को निम्न कथनों द्वारा समझा जा सकता है सिवाय दो चार क्वेश्चन रिपीट हुए, मतलब इंच या पौंड में आकलित नहीं किया जा सकता, बिल्कुल सही बात है। व्यक्ति की क्षमताओं के प्रकट होने और विस्तार होने के रूप में परिभाषित कर सकते हो, तो क्षमताएं आ रही है तो बिल्कुल सही है। विकास कार्यात्मक पक्ष को भी दर्शाता है, लेकिन यह संरचनात्मक पक्ष द्वारा दर्शाया जा सकता है, यह गलत है। साथियों संरचनात्मक पक्ष द्वारा विकास को नहीं बल्कि वृद्धि को दर्शा सकते हो आप, इसलिए विकल्प नंबर चार जो क्या है इसके ये विकास के बारे में सत्य नहीं है, आप इस कथन के द्वारा विकास को परिभाषित नहीं कर सकते हो। तो फोर्थ विकल्प सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 148, विकास व्यक्तिगत प्रक्रिया है, अर्थात यह निरंतर चलती रहती है। सभी व्यक्तियों का विकास अपने तरीके से होता है। सभी व्यक्तियों का विकास एक सुव्यवस्थित क्रम में होता है और विकास वंशानुक्रम व वातावरण की अंतःक्रिया का परिणाम है। तो व्यक्तिगत का मतलब क्या हुआ साथियों? निरंतर यूं होता ना विकास सतत चलने वाली प्रक्रिया है, तो पहला हो जाता। साथियों व्यक्तिगत प्रक्रिया का मतलब है सभी व्यक्तियों का विकास अपने खुद के तरीके से होता है, मतलब अलग-अलग तरीके से। विकल्प आपका दो सही है एक सौ अड़तालीसवें में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ उनपचास। तो साथियों एक सौ उनपचासवां क्वेश्चन, बीज कोश की निरंतरता का नियम कहता है कि बालक को जन्म देने वाला बीज कोश कभी नष्ट नहीं होता। जैसे माता-पिता होते हैं वैसे ही उनकी संतान होती है। बालक अपने माता-पिता के बिल्कुल समान न होकर कुछ भिन्न होता है और उपयुक्त सभी। तो बीज कोश की निरंतरता का नियम क्या कहता है साथियों कि बालक को जो जन्म देने वाला बीज कोश है वो कभी भी नष्ट नहीं होता है। प्रथम विकल्प एक सौ उनपचास में सही है। देखो जैसे माता-पिता होते हैं वैसे ही संतान, ये तो समानता का नियम कहलाता है। प्रथम विकल्प एक सौ उनपचास में सही रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 150, फ्रायड के अनुसार मनोविश्लेषण में सबसे कम भूमिका होती है अचेतनता की, पूर्व चेतनता की, चेतनता की और सभी की। तो साथियों फ्रायड ने सर्वाधिक बल किससे किस पर दिया था? अचेतन पर। और सबसे कम बल किस पर दिया था? चेतनता पर। इसलिए थर्ड विकल्प 150वें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न नंबर एक सौ इक्यावन को। तो चलिए प्रश्न नंबर एक सौ इक्यावन, माता से दंड मिलने पर बालक क्रोधित होकर अपना क्रोध अपने खिलौनों या अपने छोटे भाई बहनों पर निकालता है। कौन सी रक्षात्मक युक्ति काम में ली जा रही है? प्रतिस्थापन, प्रक्षेपण, अंतर्वेशन और प्रतिक्रिया निर्माण। तो साथियों प्रश्न नंबर एक सौ इक्यावन में राइट आंसर बता दीजिए, इसमें कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा कि माता से हमें जब दंड मिलता है तो बालक क्रोध होकर खिलौनों पर या छोटे भाई बहनों पर क्रोध निकालता है तो उसको हम क्या कहेंगे? तो उसको कहेंगे साथियों प्रतिस्थापन, डिस्प्लेसमेंट। विकल्प एक सही है आपका प्रश्न एक सौ इक्यावन में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या एक सौ बावन। एक सौ बावनवा क्वेश्चन है, फ्रायड के अनुसार किस अवस्था में बालक अपनी माता से प्रेम करता है जबकि बालिका अपने पिता से प्रेम करती है? मुख्य अवस्था, गुदी अवस्था, लैंगिक अवस्था और सुषुप्ति अवस्था। तो देखो, बालक अपनी माता से और बालिका अपने पिता से लैंगिक अवस्था में प्रेम करती है। विकल्प तीन सही है प्रश्न एक सौ बावन में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ तिरपन को देखें। प्रश्न संख्या एक सौ तिरपन है, पर अनुभूति देना तब आसान हो जाता है जब हम भी उसी स्थिति का सामना कर चुके हो, पहली बार ऐसी स्थिति का सामना किया हो, जब हम वयस्क हो चुके हो और उपयुक्त सभी। तो साथियों पर अनुभूति का मतलब क्या होता है आपको ये पता होना चाहिए, उसके बाद इस क्वेश्चन का आंसर देना। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है जब हम भी उसी स्थिति का सामना कर चुके हो तब पर अनुभूति देना आसान हो जाता है। पर अनुभूति मतलब सामने वाला कोई दुख है, दुखी है और हम क्यों कहते हैं कि भाई यार चलो थोड़ा ज़्यादा टेंशन मत करो, ये मत करो, वो मत करो, कि हाँ अपने आप को संभालो, ऐसे होता है वैसे होता है। तो साथियों ऐसी चीज़ें जब हम उसी स्थिति का सामना कर चुके हो तो बड़ी आसानी से एक्सप्लेन कर सकते हैं। प्रथम विकल्प एक सौ तिरपन में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ चौवन, मैस्लो के अनुसार वह कौन सी आवश्यकता है जहां व्यक्ति आत्मजागरूक, समाज के प्रति अनुक्रियाशील, सर्जनात्मक, स्वस्फूर्त तथा नवीनता एवं चुनौती से मुक्त होता है? सम्मान की आवश्यकता, आत्मीयता की आवश्यकता, सुरक्षा की आवश्यकता और आत्मसिद्धि की आवश्यकता। तो देखो, आत्मजागरूक है व्यक्ति, समाज के प्रति अनुक्रियाशील है, सर्जनात्मक है, स्वस्फूर्त है, नवीनता, चुनौती, ये चीजें साथियों आत्मसिद्धि जो कि मैस्लो के सिद्धांत की अंतिम आवश्यकता है उसके अंतर्गत आती है। चौथा विकल्प एक सौ चौवन में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 155 पे आते हैं, तो आपको 155वां क्वेश्चन इधर मिल जाएगा। ये देखिए प्रश्न संख्या 155 को। प्रश्न नंबर 155 है, जैविक अभिप्रेरक वो है जो पर्यावरण से अर्जित किए जाते हो, सामाजिक मांग से उत्तेजित अवस्था है, शुद्ध आंतरिक असंतुलन के प्रति की गई प्रतिक्रिया से प्राणी में उत्पन्न उत्तेजित अवस्था है या उपयुक्त सभी। तो साथियों जो अभिप्रेरक पर्यावरण से अर्जित किए जाते हैं वो जैविक हो ही नहीं सकते, तो ये गलत, तो ये गलत। सामाजिक मांग से ही उत्पन्न नहीं होते, बल्कि शुद्ध आंतरिक संतुलन के प्रति की गई प्रतिक्रिया से प्राणी में उत्तेजित उत-, उत्पन्न उत्तेजित अवस्था जो होती है उसको ही जैविक अभिप्रेरक कहते हैं। थर्ड विकल्प 155 में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 156, वह तर्कना जिसमें उपमा के आधार पर तर्क वितर्क करते हुए चिंतक किसी निष्कर्ष पर पहुंचता है कहलाती है। आगमनात्मक तर्कना, निगमनात्मक तर्कना, आलोचनात्मक तर्कना और सादृश्यवादी तर्कना। तो जिस प्रकार की तर्कना में हम तर्क वितर्क कर रहे हैं और फिर किसी निष्कर्ष पर पहुंच रहे हैं, तो साथियों उपमा के आधार पर तर्क वितर्क किया जा रहा है तो उसको आगमनात्मक या निगमनात्मक तर्कना नहीं कहा जाएगा, बल्कि साथियों उसको कहा जाता है सादृश्यवादी तर्कना, क्योंकि उपमा जिसमें की जाती है उसको कहा जाएगा सादृश्यवादी। और यहाँ पर यदि गुण दोष देखे जाएंगे तो फिर वो आलोचनात्मक हो जाएगा। तो एक सौ छप्पन में चौथा विकल्प है सही। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ सत्तावन, बच्चों द्वारा प्रश्न का सही उत्तर देने पर उनको टोपी देना किस प्रकार के अधिगम सिद्धांत से संबंधित है? प्राचीन अनुबंधन का सिद्धांत, क्रियाप्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत, अंतर्दृष्टि अधिगम का सिद्धांत और प्रेक्षणात्मक अधिगम का सिद्धांत। तो बच्चे प्रश्न का सही उत्तर दे रहे हैं और बदले में आप उनको टॉफी दे रहे हो, चॉकलेट दे रहे हो, तो वो चीज़ पुनर्बलन का कार्य करेगी और पुनर्बलन का कार्य करेगी तो मतलब क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत उसको हम कहेंगे। सेकंड विकल्प एक सौ सत्तावन में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ अट्ठावन, कौन से अधिगम में एक नया व्यवहार सीख लिया जाता है किंतु उसे व्यक्त नहीं किया जाता है जब तक कि उसे पुनर्बलित न किया जाए? प्रेक्षणात्मक अधिगम, साहचर्यात्मक अधिगम, अव्यक्त अधिगम और वाचिक अधिगम। तो प्रश्न संख्या एक सौ अट्ठावनवे में सही आंसर चुनना है आपको। देखो नया व्यवहार हमने सीख लिया है लेकिन यदि हम उसको व्यक्त नहीं करते हैं जब तक हमें पुनर्बलन नहीं मिले तो उसको अव्यक्त अधिगम का सिद्धांत कहा जाता है। साथियों चूहों के ऊपर ये प्रयोग किया गया था इस प्रकार का। थर्ड विकल्प आपके यहाँ सही है एक सौ अट्ठावनवें प्रश्न में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या एक सौ उनसठ, अधिगम को प्रभावित करने वाले कारकों में सम्मिलित है वातावरण, आयु तथा परिपक्वता, पूर्व अधिगम और इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न में क्या हो रहा है साथियों, एक सौ उनसठवें में राइट आंसर बताना है। देखो अधिगम को प्रभावित करने वाले जो कारक होते हैं, वातावरण भी अधिगम को प्रभावित करता है, हमारी आयु और परिपक्वता भी करती है, पूर्व अधिगम भी प्रभावित करता है। अर्थात यहाँ पर इनमें से सभी, इनमें से कोई नहीं, नहीं इनमें से सभी आना चाहिए यहाँ पर। तो इनमें से सभी कारक अधिगम को प्रभावित करने वाले कारकों में सम्मिलित हैं। विकल्प आपका चार सही है एक सौ उनसठवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न नंबर एक सौ साठ को। तो चलिए एक सौ साठवें प्रश्न पे बढ़ेंगे साथियों। एक सौ साठवां प्रश्न है, किसी अनअनुबंधित उद्दीपक के प्रति बगैर सीखी हुई अनुक्रिया कहलाती है। अनअनुबंधित उद्दीपक, अनअनुबंधित अनुक्रिया, अनुबंधित उद्दीपक और अनुबंधित अनुक्रिया। तो अनअनुबंधित उद्दीपक का मतलब क्या हुआ साथियों, जैसे भोजन है, भोजन एक अनअनुबंधित उद्दीपक है।
इसके प्रति बगैर सीखी हुई अनुक्रिया मतलब जिसे लार का आना, तो फिर उसको अननुबंधित अनुक्रिया ही कहा जाएगा, क्योंकि यहाँ पर भोजन से लार का आना अनुबंधित अनुक्रिया नहीं है बल्कि अननुबंधित अनुक्रिया है। दूसरा विकल्प एक सौ साठवें क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ इकसठ, अनुक्रियाओं की एक श्रृंखला को उनकी प्रस्तुति के सुनिश्चित क्रम में सीखना कहलाता है। वाचिक अधिगम, शाब्दिक अधिगम, कर्मिक अधिगम और उपयुक्त सभी। तो जब हम अनुक्रियाओं की श्रृंखला को उनके एक निश्चित क्रम में सीखते हैं तो उसको कर्मिक अधिगम कहते हैं। शाब्दिक या वाचिक अधिगम में तो शब्दों के माध्यम से सीखते हैं साथियों। विकल्प आपका तीन सही है एक सौ इकसठ में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ बासठ, प्राचीन अनुबंधन में एक समाप्त हुई अनुबंधित अनुक्रिया का एक विश्राम अवधि के बाद पुनः प्रकटीकरण कहलाता है। विभेदन, सामान्यीकरण, विलोपन और स्वतः पुनः प्राप्ति। तो देखिए, जब प्राचीन अनुबंधन में कोई अनुबंधित अनुक्रिया विश्राम अवधि के बाद पुनः उसका प्रकटीकरण मतलब वापस अनुबंधन स्थापित हो जाता है तो इसको स्वतः पुनः प्राप्ति कहते हैं, अचानक अनुबंधन की प्राप्ति हो जाना। फोर्थ विकल्प एक सौ बासठवें क्वेश्चन में सही है साथियों। विभेदन, सामान्यकरण, विलोपन। विलोपन में तो अनुबंधन का विलोप होता है, विभेदन में विभेद करना सीख जाता है और सामान्यकरण में विभेद सामान्यकरण करना जाना जाता है। तो नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ तिरसठ, पियाजे के अनुसार वह कौन सी अवस्था है जिसमें नवजात शिशु शारीरिक और पेशी क्रियाओं के साथ संवेदी अनुभवों का संयोजन कर संसार की समझ विकसित करता है? संवेदी प्रेरक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त अवस्था और औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। तो जीन पियाजे के सिद्धांत में से आपके एक ना एक क्वेश्चन हंड्रेड वन परसेंट आएगा साथियों। देखिए इन्होंने बताया है, जो चार अवस्थाएं बताई है, इसमें पहली अवस्था है संवेदी प्रेरक अवस्था, जिसकी आयु है जीरो से दो वर्ष। साथियों इस अवस्था में बालक क्या करता है, संवेदनाओं के द्वारा वो अनुभवों का संयोजन कर संसार की समझ विकसित करता है। संवेदी, ठीक है, पेशी क्रियाओं के साथ संवेदी अनुभवों का। तो विकल्प आपका एक सही है एक सौ तिरसठ में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ चौसठ, सामाजिक अधिगम में वह प्रक्रिया जिसमें बालक दूसरों का प्रेक्षण व अनुकरण करके सामाजिक एवं संज्ञानात्मक व्यवहार सीखता है कहलाती है। अभिप्रेरणा, मॉडलिंग, संवेग और मूल प्रवृत्ति। तो देखो सामाजिक अधिगम किसके द्वारा दिया गया है? बंडूरा के द्वारा। इन्होंने बताया साथियों, बालक दूसरों का प्रेक्षण और अनुकरण करके यदि सामाजिक और संज्ञानात्मक व्यवहार सीख रहा है, प्रेक्षण मतलब देख करके, नकल करके, उनके जैसा, उनके जैसे कार्य करके, तो फिर इसको मॉडलिंग नाम दिया गया है। क्या नाम दिया गया है इसको? मॉडलिंग। सेकंड विकल्प एक सौ चौसठवें क्वेश्चन में सही है साथियों। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ पैंसठ।
तो चलिए एक सौ पैंसठवां क्वेश्चन, दो समान अवांछनीय लक्ष्यों के बीच द्वंद्व प्राय जिसका समाधान नहीं हो पाता है कहलाता है। तो अवांछनीय लक्ष्य का मतलब क्या हुआ? जिनको हम नहीं चाहते हैं। तो साथियों इसको फिर परिहार परिहार द्वंद्व के नाम से जाना जाएगा। चौथा विकल्प एक सौ पैंसठवें प्रश्न में सही है। अब हम प्रश्न नंबर एक सौ छाछठ की ओर बढ़ते हैं। तो साथियों प्रश्न संख्या एक सौ छाछठ, व्यक्तित्व के विभाजन के लिए मनोविदालिता का सबसे पहले प्रयोग किसने किया? बली यूलर ने, क्रेपलिन ने, मोरेल ने और सिगमंड फ्रायड ने। तो साथियों मनोविदालिता का सबसे पहले प्रयोग व्यक्तित्व विभाजन के लिए सिगमंड फ्रायड के द्वारा किया गया है। चौथा विकल्प आपके एक सौ छाछठ में सही है। इसमें क्या होता है साथियों, कई जगह बली यूलर भी मिलता है, तो इसके लिए आप जरूर कमेंट करके जाए एक सौ छाछठवें प्रश्न में। वैसे फ्रायड ही इसमें अधिकतर जगह मिलता है, बट बली यूलर को भी माना जाता है साथियों। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ सड़सठ की ओर बढ़ेंगे। संज्ञानात्मक का संबंध किस मानसिक विकृति से है? विषाद से, दुश्चिंता से, व्यक्तित्व विकृति से और मानसिक मंदता से। तो साथियों संज्ञानात्मकता का संबंध आपको बताना है कौन सी मानसिक विकृति से माना जाता है। तो एक सौ सड़सठवें क्वेश्चन में सही आंसर बताइए। तो साथियों प्रश्न नंबर एक सौ सड़सठ में देखो, संज्ञानात्मकता का संबंध विषाद से माना जाता है। किससे माना जाता है? विषाद से। अच्छे तरह से याद रखना है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए प्रश्न का। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ अड़सठ को कहा जाए, अड़सठ को देखेंगे। प्रश्न नंबर एक सौ अड़सठ, निम्न में से किसे भावात्मक रोग कहा जाएगा? मनोविदलता को, उत्साह विषाद मनोविकृति को, भ्रमाशक्ति को और मानसिक मंदन को। तो इनमें से उस शब्द का चयन कीजिए जिसको भावात्मक रोग कहा जाएगा। प्रश्न नंबर एक सौ अड़सठ में राइट आंसर बताना है। तो साथियों इनमें से भावात्मक रोग कहा जाता है उत्साह विषाद मनोविकृति को। सेकंड विकल्प आपके एक सौ अड़सठवें क्वेश्चन में सही है। अब हम प्रश्न नंबर एक सौ उनसत्तर पर आते हैं। तो आपके एक सौ उनसत्तरवां क्वेश्चन, मनोव्याधिकी शब्द का अर्थ है मन का रोग, देह का रोग, मांसपेशियों का रोग और इनमें से कोई नहीं। तो मनोव्याधिकी शब्द का मतलब देह का रोग या मांसपेशियों का रोग नहीं होता है, बल्कि मन का रोग होता है। प्रथम विकल्प एक सौ उनहत्तर में सही है साथियों। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ सत्तर, डबल रिपीट हुआ है क्वेश्चन। सकारात्मक दबाव को कहते हैं, नहीं सॉरी, वहां पर नकारात्मक दबाव था, यहाँ सकारात्मक है। तो साथियों नकारात्मक को तो मैंने डिस्ट्रेस बता दिया था, और जो सकारात्मक दबाव है इसको साथियों you stress कहा जाता है। विकल्प आपका दो सही है प्रश्न एक सौ सत्तर में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ इकहत्तर पे आते हैं। तो आपके एक सौ इकहत्तरवां क्वेश्चन, दबाव का प्रभाव व्यक्ति के किस पक्ष पर पड़ता है? संज्ञानात्मक पक्ष पर, संवेगात्मक पक्ष पर, व्यवहारात्मक पक्ष पर या उपरोक्त सभी पर। तो साथियों जब व्यक्ति के ऊपर कोई दबाव आता है तो उसका संज्ञानात्मक पक्ष प्रभावित होता है, संवेगात्मक पक्ष प्रभावित होता है और व्यवहारात्मक पक्ष भी प्रभावित होता है। चौथा विकल्प आपका सही है प्रश्न एक सौ इकहत्तर में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर एक सौ की ओर। तो चलिए एक सौ बहत्तरवा क्वेश्चन, वृद्ध व्यक्तियों के मनोविज्ञान को कहा जाता है सामान्य मनोविज्ञान, दिक मनोविज्ञान, जरा मनोविज्ञान और नैदानिक मनोविज्ञान। तो प्रश्न नंबर एक सौ बहत्तर में राइट आंसर बता दीजिए। देखिए जो वृद्ध व्यक्तियों का मनोविज्ञान होता है, वृद्ध मतलब बूढ़े लोगों का, तो उसके मनोविज्ञान को जरा मनोविज्ञान कहते हैं। थर्ड विकल्प आपके एक सौ बहत्तरवें क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट अब हम प्रश्न नंबर एक सौ तिहत्तर को देखेंगे साथियों। एक सौ तिहत्तरवा क्वेश्चन, जब कुछ अजनबी व्यक्ति किसी चौराहे पर किसी दुर्घटनाग्रस्त व्यक्ति की मदद करने के लिए समूह बना ले तो यह किस प्रकार के समूह का उदाहरण है? प्राथमिक समूह, आकस्मिक समूह है, प्रयोजनात्मक समूह है या एकांतात्मक समूह है? तो साथियों प्रश्न नंबर एक सौ तिहत्तर में राइट आंसर बताइए आपका कौन सा विकल्प इसमें सही रहेगा। देखो मान लीजिए कि कुछ अजनबी व्यक्ति जो एक दूसरे को जानते नहीं है, कोई चौराहा है, वहां पर कोई दुर्घटना हो गई है, तो उन व्यक्तियों की मदद करने के लिए अगर कोई ग्रुप बन जाता है तो ये ऐसा ग्रुप आकस्मिक ग्रुप या आकस्मिक समूह के नाम से जाना जाएगा। विकल्प नंबर आपका सेकंड सही है एक सौ तिहत्तरवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ चौहत्तर, मनोवृत्ति के घटक होते हैं, पांच घटक होते हैं, दो घटक होते हैं, एक घटक होता है या तीन घटक होते हैं। तो साथियों प्रश्न नंबर एक सौ चौहत्तर में राइट आंसर बताइए, प्रश्न नंबर एक सौ चौहत्तर में आपका कौन सा विकल्प सही रहेगा। देखो मनोवृत्ति के घटकों की संख्या याद रखना है तीन होती है। कितने घटक होते हैं मनो मनोवृत्ति के? तीन घटक होते हैं साथियों। चौथा विकल्प आपका एक सौ चौहत्तरवें क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ पिचहत्तर, पूर्वाग्रह की व्यवहारात्मक अभिव्यक्ति होती है अभिवृत्ति, समायोजन, सॉरी असमायोजन, सामाजिक दूरी और विभेद। तो साथियों प्रश्न नंबर एक सौ पिचहत्तर में पूर्वाग्रह की व्यवहारात्मक अभिव्यक्ति को क्या कहा जाता है, बताइएगा राइट आंसर। इसमें जो राइट आंसर है वो रहेगा आपके चौथा विकल्प, पूर्वाग्रह की व्यवहारात्मक अभिव्यक्ति को विभेद कहा जाता है। क्या कहा जाता है? विभेद। चौथा विकल्प आपका सही रहेगा एक सौ पिचहत्तर में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ छिहत्तर, तो नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ छिहत्तर है साथियों आपके, एप पल्स का संबंध किस चिकित्सा विधि से है? गेस्टाल्ट चिकित्सा से, व्यवहार चिकित्सा से, क्लाइंट केंद्रित चिकित्सा से और लोगो चिकित्सा से। तो साथियों यहाँ पर राइट आंसर एक सौ छिहत्तर क्वेश्चन में है आपके, एप पल्स का संबंध आपके गेस्टाल्ट चिकित्सा से माना जाता है। विकल्प एक सही है आपके एक सौ छिहत्तरवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ सतहत्तर, निम्न में से कौन सी व्यक्तित्व मापन की व्यवहारात्मक विश्लेषण विधि नहीं है? साक्षात्कार विधि, स्थिति परक परीक्षण विधि, रोर्शाक परीक्षण विधि और प्रेक्षण विधि। तो देखो व्यवहारात्मक विश्लेषण विधियों में प्रेक्षण विधि आती है, सिचुएशन टेस्ट आती है, साक्षात्कार इंटरव्यू भी इसी में आ जाता है, ऑब्जर्वेशन सभी चीज़ें। लेकिन साथियों जो रोर्शा परीक्षण है, हरमन रोर्शा का, ये आपके प्रक्षेपी परीक्षणों में आता है। किन में आता है? ये आपके प्रक्षेपी परीक्षणों में। विकल्प नंबर आपका तीन सही है प्रश्न नंबर 177 में। नेक्स्ट देखेंगे आपके प्रश्न संख्या 178 को। तो चलिए एक सौ अठहत्तरवां क्वेश्चन, रोर्शा शाही धब्बा परीक्षण निम्न में से किस श्रेणी में रखा जाता है? व्यवहारात्मक विश्लेषण, प्रक्षेपी तकनीक, स्वयं प्रतिवेदन मापिक और स्थिति परक परीक्षण। तो मैंने अभी बता दिया था इस क्वेश्चन का तो कि भाई जो रोर्शा धब्बा परीक्षण है ये आपके प्रक्षेपी तकनीकों के अंतर्गत रखा जाता है। सेकंड विकल्प एक सौ अठहत्तरवें क्वेश्चन में सही है। ये व्यक्तित्व मापन के परीक्षण है साथियों, ठीक है, व्यक्तित्व का जो मापन किया जाता है जिन परीक्षणों से। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ उन्यासी, निम्न में से कौन सी व्यक्तित्व के स्वयं प्रतिवेदन मापक है? रोर्शार परीक्षण, टीएटी, सीएटी और एमएमपीआई। तो देखो स्वयं प्रतिवेदन मापक में रोर्शा परीक्षण, टीएटी और सीएटी ये तीनों ही नहीं आएंगे कि क्योंकि ये तीनों ही प्रक्षेपी परीक्षणों में आते हैं। स्वयं प्रतिवेदन मापक में साथियों यहाँ पर आया आता है एमएमपीआई। एमएमपीआई को स्वयं प्रतिवेदन मापक के अंतर्गत सम्मिलित करते हैं। चौथा विकल्प एक सौ उन्यासीवें क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 180 को देखेंगे। तो चलिए प्रश्न नंबर 180 आपको यहाँ ऊपर की तरफ मिलेगा, ये देखिएगा, ये एक सौ अस्सीवा क्वेश्चन। ऐसे व्यक्ति जो मजबूत पेशी शरीर वाले, ऊर्जावान एवं साहसी होते हैं कहलाते हैं। गोलाकृतिक, आयताकृतिक, लंबाकृतिक और उपयुक्त सभी। तो साथियों मजबूत पेशी शरीर और ऊर्जावान और साहसी, मतलब यहाँ पर खिलाड़ियों की बात की जा रही है, खिलाड़ी वगैरह इसी में आते हैं, तो इनको आयताकृतिक में सम्मिलित किया जाता है। लंबाकृतिक में लंबे और दुबले होते हैं, गोलाकृतिक में छोटे और नाटे होते हैं। तो यहाँ सेकंड विकल्प आपके एक सौ अस्सीवें क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 181 को देखेंगे। तो चलिए प्रश्न नंबर 181, किन मनोवैज्ञानिकों ने संवेगिक बुद्धि का प्रतिपादन किया? विकल्प है आपके सेलोवी एवं मेयर, गिलफोर्ड एवं स्पीयरमैन, सीमेन एवं बिनेट और केटल एवं गार्डनर। तो बताइए प्रश्न संख्या 181 में कौन सा आंसर आपका सही रहेगा। देखो संवेगिक बुद्धि का प्रतिपादन सेलोवी एवं मेयर ने सबसे पहले किया था, लेकिन इसका सर्वाधिक विकास डेनियल गोलमैन के द्वारा किया गया, इसलिए इसको डेनियल गोलमैन को इसका जनक कहते हैं साथियों। विकल्प आपका एक सही है प्रश्न संख्या 181 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ बयासी को देखेंगे, ये देखिएगा, सामूहिक रूप से बुद्धि परीक्षण की जरूरत सर्वप्रथम कब हुई? प्रथम विश्व युद्ध के दौरान, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान, दोनों और इनमें से कोई नहीं। तो देखो सामूहिक रूप से मतलब एक साथ कई लोगों का बुद्धि, कई लोगों के बुद्धि परीक्षण करने की जरूरत सबसे पहले कब महसूस हुई थी? एक सौ बयासीवें क्वेश्चन में राइट आंसर आपको बताना है। तो साथियों द्वितीय विश्व युद्ध तो बाद में हुआ, लेकिन जो इसके पहले ही जो प्रथम विश्व युद्ध हो गया था इसमें ही सामूहिक रूप से बुद्धि परीक्षण करने की जरूरत पड़ गई थी। तो विकल्प आपका एक सही है एक सौ बयासीवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ तिरासी, एक सामान्य व्यक्ति की बुद्धि लब्धि होती है अस्सी, नब्बे, सौ और एक सौ बीस। देखो अस्सी नब्बे यहाँ पर सामान्य में नहीं आता है, बल्कि सौ सामान्य में आता है और एक सौ बीस तो फिर सामान्य से ऊपर चला जाएगा, तीव्र में आ जाएगा ये तो। तो इसलिए आपका थर्ड विकल्प एक सौ तिरासीवें क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ चौरासी, एक सौ चौरासीवा क्वेश्चन है, व्यक्तिगत सेल्फ इंटेलिजेंस में भावों एवं संवेगों को मॉनिटर करने एवं उनमें विभेद करने की क्षमता रखता है, शारीरिक गति पर नियंत्रण रखने की क्षमता रखता है, शब्दों की बोध क्षमता रखता है और उपयुक्त सभी। तो देखो जो व्यक्तिगत सेल्फ इंटेलिजेंस होती है साथियों, इसमें क्या होता है, व्यक्ति जो खुद के भाव है, खुद के संवेग है, इनको मॉनिटर करने और उनमें विभेद करने की भी क्षमता रखता है। विकल्प आपका एक सही है एक सौ चौरासीवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ पिचासी, सांकेतिक, आकृतिक, शाब्दिक जैसे शब्द गिलफोर्ड ने किन पदों में आते हैं? विषय वस्तु, संक्रिया, उत्पाद और उपयुक्त सभी। तो साथियों ये जो चारों प्रकार है, आकृतिक, सांकेतिक, शाब्दिक और व्यवहारिक, ये चार प्रकार यहाँ पर विषय वस्तु के गिलफोर्ड ने बताए हैं अपने संक्रिया उत्पाद के सिद्धांत में। विकल्प नंबर आपका एक सही है प्रश्न संख्या एक सौ पिचासी में। तो चलिए अब आगे बढ़ेंगे हम प्रश्न संख्या एक सौ छियासी की ओर। आपके एक सौ छियासीवा क्वेश्चन, व्यक्तित्व को अधोलिखित विशेषताओं से स्पष्ट किया जा सकता है सिवाय, इसके अंतर्गत शारीरिक व मनोवैज्ञानिक दोनों ही घटक आते हैं। इसकी प्रमुख विशेषता साधारणतया समय के साथ परिवर्तित नहीं होती है। व्यक्तित्व स्थितियों के प्रति अनुकूलीय नहीं होता है और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों देखो, व्यक्ति को, व्यक्तित्व को शारीरिक और मनोवैज्ञानिक दोनों घटकों को शामिल किया जाता है व्यक्तित्व में। साधारणतः इसकी जो प्रमुख विशेषता है वो भी समय के साथ परिवर्तित नहीं होती, लेकिन स्थितियों के प्रति अनुकूलनीय नहीं होता है। पहले कैसे व्यक्ति थे और अब कैसे हैं, वातावरण बदला हुआ है साथियों, स्थितियों के प्रति अनुकूलनीय होता है व्यक्तित्व। थर्ड विकल्प यहाँ पर सही है क्योंकि ये गलत कहा जा रहा है एक सौ छियासीवें प्रश्न में। नेक्स्ट देखेंगे आपके एक सौ सत्तासीवा क्वेश्चन। ये देखिएगा, थोड़ा छोटा करना पड़ेगा इसको और छोटा। ये देखिए प्रश्न संख्या एक सौ सत्तासी, बच्चे के उचित विकास को सुनिश्चित करने के लिए उसका स्वस्थ शारीरिक विकास एक महत्वपूर्ण आवश्यकता है। यह कथन है गलत हो सकता है क्योंकि विकास नितांत व्यक्तिगत मामला है। सही है क्योंकि विकास क्रम में शारीरिक विकास सबसे पहले स्थान पर आता है।
सही है क्योंकि शारीरिक विकास विकास के अन्य पक्षों के साथ अंत संबंधित है। गलत है क्योंकि शारीरिक विकास विकास के अन्य पक्षों को किसी भी प्रकार से प्रभावित नहीं करता है। तो साथियों, जो बच्चे का स्वस्थ शारीरिक विकास है, इस ये एक महत्वपूर्ण आवश्यकता मानी जाती है। उपरोक्त कथन बिल्कुल सही है क्योंकि जो बालक का शारीरिक विकास है वो विकास के अन्य पक्षों के साथ अंतः संबंधित होता है। थर्ड विकल्प आपके एक सौ सत्तासीवें क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ अट्ठासी को देखेंगे तो आपके प्रश्न संख्या एक सौ अट्ठासी ये देखिएगा। सूचनाओं के पुनः स्मरण में परिशुद्धता थर्स्टन की प्राथमिक मानसिक योग्यता की कौन सी इकाई में आता है? प्रात्यक्षिक गति में, स्मृति में, आगमनात्मक तर्कना में या शब्द प्रवाह में? तो आपको प्रश्न संख्या एक सौ अट्ठासी में राइट आंसर बताना है साथियों, कौन सा आंसर आपका इसमें बिल्कुल सही रहेगा। देखो पुनः स्मरण में परिशुद्धता, पुनः स्मरण हम किसके माध्यम से करते हैं साथियों? स्मृति के माध्यम से करते हैं, इसलिए आपका दूसरा विकल्प एक सौ अट्ठासीवें क्वेश्चन में बिल्कुल सही है। अब हम प्रश्न संख्या एक सौ उन्यासी की ओर बढ़ेंगे तो आपको एक सौ उन्यासीवा क्वेश्चन, सॉरी एक सौ उन्यासी के एक सौ नेवासीवें क्वेश्चन की ओर, तो ये यहाँ पर आपको एक सौ नेवासीवा क्वेश्चन मिल गया है। ये देखिएगा, इसको वापस छोटा करना पड़ेगा। निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में अनिवार्य शब्द का अर्थ है केंद्र सरकार दाखिले, उपस्थिति और प्रारंभिक शिक्षा की पूर्णता को सुनिश्चित करेगी। उचित सरकारें दाखिले, उपस्थिति और प्रारंभिक शिक्षा की पूर्णता को सुनिश्चित करेगी। दंडात्मक कार्य से बचने के लिए अपने बच्चों को विद्यालय भेजने के लिए अभिभावकों पर अनिवार्य रूप से जोर डाला जाएगा और अनिवार्य शिक्षा सत्र परीक्षण के माध्यम से प्रदान की जाएगी। तो देखो, निःशुल्क एवं अनिवार्य जो शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 है, इसमें अनिवार्य शब्द का मतलब क्या है साथियों? प्रश्न संख्या एक सौ नवासी में सही आंसर बताइए। तो इसका जो राइट आंसर है वो है जो उस समा, समय की सरकार है, उचित सरकार है, जो दाखिले हैं, उपस्थितियां हैं और जो प्रारंभिक शिक्षा है इसकी पूर्णता को सुनिश्चित करेगी। सेकंड विकल्प एक सौ नवासीवें क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट आता है आपके प्रश्न नंबर 190। अब यहाँ पर एंड चल रहा है इस वीडियो का, तो देखिएगा 10 क्वेश्चन और बच रहे हैं आपके। एक व्यक्ति कम शर्मीला हो सकता है जबकि दूसरा अधिक। एक व्यक्ति अधिक मैत्रीपूर्ण व्यवहार कर सकता है जबकि दूसरा कम। यहाँ शर्मीलापन व मैत्रीपूर्ण व्यवहार किसका प्रतिनिधित्व करते हैं? प्रारूप उपागम का, विशेषक उपागम का, अंतःक्रिया उपागम का और उपयुक्त सभी का। तो देखो कम शर्मीला, शर्मीलापन, मैत्रीपूर्णता, तो साथियों इसको विशेषक उपागम कहा जाता है, जिसको शील गुण के नाम से भी जाना जाता है। इसलिए आपका जो सेकंड विकल्प है एक सौ नब्बेवें क्वेश्चन में वही सही आंसर है। अब हम प्रश्न संख्या एक सौ इक्यानवे की ओर बढ़ते हैं, तो आपके प्रश्न नंबर एक सौ इक्यानवे वापिस थोड़ा बड़ा है क्वेश्चन ये भी। विद्यार्थियों के व्यक्तिगत नेताओं को संबोधित करने के लिए एक विद्यालय किस प्रकार का सहयोग उपलब्ध करवा सकता है?
व्यक्तिगत नेताओं नहीं, सॉरी, व्यक्तिगत विभिन्नता लिखा था मैंने यहाँ पर। व्यक्तिगत विभिन्नताओं को संबोधित करने के लिए विद्यालय किस प्रकार सहयोग उपलब्ध करवा सकता है। सभी शिक्षार्थियों के लिए सामान्य स्तर की पाठ्यचर्या का अनुगमन करना, बाल केंद्रित पाठ्यचर्या का पालन करना और शिक्षार्थियों को सीखने के अवसर उपलब्ध करवाना, शिक्षार्थियों में व्यक्तित्व विभिन्नताओं को समाप्त करने के लिए हर संभव उपाय करना और धीमी गति से सीखने वाले शिक्षार्थियों को विशेष विद्यालयों में भेजना। तो देखो प्रश्न संख्या एक सौ इक्यानवे में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को संबोधित करने के लिए एक विद्यालय बाल केंद्रित पाठ्यचर्या का पालन करेगा और छात्रों को सीखने के अवसर भी उपलब्ध करवाएगा। सेकंड विकल्प एक सौ इक्यानवे क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ बानवे को देखेंगे साथियों। तो चलिए प्रश्न नंबर एक सौ बानवे, बुद्धि का कौन सा सिद्धांत मनोमितिक उपागम में नहीं आता है? बुद्धि संरचना मॉडल, प्राथमिक मानसिक योग्यता का सिद्धांत, व्यवहार का द्विकारक सिद्धांत और बुद्धि का त्रिचापीय सिद्धांत। तो साथियों देखो, जो बुद्धि का त्रिचापीय सिद्धांत है स्टर्नबर्ग ने जो दिया था वो मनोमितिक उपागम के अंतर्गत नहीं आता है। चौथा विकल्प आपका सही है, बाकी ये तीनों ही मनोमितिक उपागम के अंतर्गत आ जाते हैं। नेक्स्ट बढ़ेंगे प्रश्न नंबर एक सौ तिरानवे की ओर। प्रक्रिया सामग्री उपागम का उदाहरण है, किस उपागम का? प्रक्षेपक, संगणक, अनुदेशन और छपाई मशीन। तो साथियों देखो, प्रक्षेपक, संगणक या छपाई मशीन का उदाहरण नहीं है प्रक्रिया सामग्री, प्रोसेसिंग एक अनुदेशन का उदाहरण है। थर्ड विकल्प आपके एक सौ तिरानवे में सही है। नेक्स्ट हम प्रश्न नंबर एक सौ चौरानवे को देखते हैं। प्रश्न नंबर एक सौ चौरानवे है, रॉबर्ट स्टर्नबर्ग के अनुसार किस बुद्धि की अधिकता रखने वाले लोग विश्लेषणात्मक व आलोचनात्मक ढंग से सोचते हैं और विद्यालय में सफलता प्राप्त करते हैं? घटकीय बुद्धि, अनुभविक बुद्धि, सांदर्भिक बुद्धि और उपयुक्त सभी। तो प्रश्न संख्या एक सौ चौरानवे में आपको सही आंसर बताना है साथियों, कौन सा विकल्प आपका एक सौ चौरानवे में सही रहेगा? देखिए प्रश्न संख्या एक सौ चौरानवे में जो राइट आंसर है वो रहेगा आपके घटकीय बुद्धि। जो स्टर्नबर्ग ने जो अपना त्रितंत्रीय सिद्धांत दिया है जिसमें तीन प्रकार की बुद्धि बताई है, घटकीय, अनुभविक और सांदर्भिक, उसमें जो घटकीय बुद्धि है इसमें विश्लेषणात्मक और आलोचनात्मक ढंग से सोच करके सफलता प्राप्त की जाती है। तो विकल्प एक सही है एक सौ चौरानवे में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ पंचानवे। साथियों प्रश्न संख्या एक सौ पंचानवे है, ये देखिएगा प्रश्न नंबर एक सौ पंचानवे को। तो आपके एक सौ पंचानवे क्वेश्चन को देखते हैं। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का अर्थ है सभी विषयों में अधिगम को सुनिश्चित करने हेतु निश्चित अंतराल पर नियमित आकलन, योग्यताओं, व्यक्तित्व तथा कौशलों आदि के व्यापक क्षेत्र में अधिगम को अभिलिखित करने हेतु सतत आकलन, जिन विशेष क्षेत्रों में विद्यार्थी कमजोर है उनमें उपचारात्मक शिक्षण प्रदान करने हेतु आकलन और कम उपलब्धि वाले क्षेत्रों में सुधार लाने के लिए माता-पिता और अध्यापकों को प्रतिपुष्टि प्रदान करने हेतु आकलन। तो इसमें से सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का आपको अर्थ बताना है। साथियों, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का अर्थ इनमें से क्या रहेगा, बताइए। प्रश्न संख्या एक सौ पंचानवे में आपका राइट आंसर कौन सा रहेगा? तो देखो, पहला विकल्प हम देखते हैं, सभी विषयों में अधिगम को सुनिश्चित करने हेतु निश्चित अंतराल पर नियमित आकलन बिल्कुल हो सकता है। योग्यताओं, व्यक्तित्व तथा कौशलों आदि के व्यापक क्षेत्र में अधिगम को अभिलिखित करने हेतु आकलन, लेकिन ये इससे ज़्यादा बेस्ट विकल्प है दूसरा वाला, इसलिए आपका यही आपका सही आंसर है साथियों प्रश्न एक सौ पंचानवे में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर एक सौ छियानवे पे, मनोविश्लेषण चिकित्सा का आधार लक्ष्य है मनोरोगियों की पहचान करना, दमित अचेतन सामग्री को चेतन स्तर तक लाना, व्यक्तित्व के इदम के महत्व को बताना और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों चिकित्सा की बात की जा रही है। मनोविश्लेषणात्मक चिकित्सा का आधार लक्ष्य होता है दमित अचेतन सामग्री को चेतन स्तर तक लाना। जो दमित हमारे सामग्रियां या कोई तथ्य या घटनाएं होती है जिनका हम दमन कर देते हैं, तो उन अचेतन मन में जो हमारे रहती है उसको चेतन स्तर तक लाना ही मनोविश्लेषणात्मक चिकित्सा का आधार लक्ष्य माना जाता है। सेकंड विकल्प आपके एक सौ छियानवे में सही है। नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न नंबर एक सौ संतानवे को। प्रश्न संख्या एक सौ संतानवे है साथियों आपके, खिलौने, पहनावे की वस्तुएं, घरेलू सामग्रियां, व्यवसायियों एवं रंगों को विशिष्ट लिंग के साथ संबंधित करना क्या प्रदर्शित करता है? जेंडर प्रासंगिकता, विकसित जेंडर पहचान, जेंडर रूढ़िवादिता और जेंडर सिद्धांत। देखो जो जैसे खिलौने हैं, पहनावा है, घर की जो वस्तुएं हैं, सामग्रियां हैं, व्यवसाय है, रंग है, इनको जैसे स्त्री या पुरुष के साथ यदि आप संबंधित करते हो तो ये जेंडर रूढ़िवादिता कहलाएगी। जैसे लड़कियां वही गुड्डियों से खेलेगी, लड़के बंदूकों से खेलेंगे, तो ऐसी चीज़ों को जेंडर रूढ़िवादिता कहा जाता है। एक सौ संतानवे में थर्ड विकल्प सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ अंठानवे, चिकित्सक के द्वारा जांच तथा किसी भी बीमारी के लक्षण न होने के आश्वासन के बाद भी महत्वहीन लक्षणों को व्यक्ति द्वारा गंभीर बीमारी समझा जाना कहलाता है। काय आलंबिता, स्वकाय दुश्चिंता रोग, विच्छेदी स्मृति लोप और बहुव्यक्तित्व। तो देखो जैसे मान लीजिए कि हम हॉस्पिटल गए, हमें लगता है कि मुझे कोई बहुत बड़ी बीमारी है, चिकित्सक ने कह दिया कि कुछ भी नहीं है आपको, फिर भी आप उसको बिना चिकित्सक चिकित्सक ने बोल दिया, फिर भी आप अगर कोई गंभीर बीमारी समझते हो तो उसको स्वकाय दुश्चिंता रोग कहा जाता है साथियों। एक सौ अंठानवे में सेकंड विकल्प सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ निन्यानवे, निम्नलिखित में से कौन सी अधिगम की मुख्य प्रक्रिया नहीं है जिसके द्वारा सार्थक अधिगम घटित होता है? अन्वेषण एवं पारस्परिक क्रिया, पुनरावृत्ति एवं अभ्यास, निर्देश एवं संचालन और स्मरण व कंठस्थीकरण। तो देखो मुख्य प्रक्रिया नहीं है तो साथियों अन्वेषण और पारस्परिक क्रिया मुख्य प्रक्रिया मानी जाती है, पुनरावृत्ति और अभ्यास को मुख्य प्रक्रिया मानी जाती है, निर्देश और संचालन को मुख्य प्रक्रिया मानी जाती है और साथियों स्मरण व कंठस्थीकरण जो है इसको मुख्य प्रक्रिया नहीं मानी जाती है, क्योंकि कंठस्थीकरण करना सार्थक अधिगम घटित होने का परिणाम नहीं होता है। विकल्प चौथा सही है एक सौ निन्यानवे में। अब आज का अंतिम और दो सौवां क्वेश्चन। तो साथियों वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बता कर जाएं, कोई भी डाउट तो हो तो उसके लिए जरूर कमेंट करें और बता कर जाए कितने क्वेश्चन आपने इस भाग में सही किए हैं। बाकी जो 133 क्वेश्चन हैं वो भी दो चार दिन में मैं लेकर आ जाऊंगा। तो चलिए दो सौवां और आज का अंतिम क्वेश्चन, यदि आपसे पूछा जाए कि पाँच से दो को गुणा करने पर क्या आएगा तो इसका उत्तर देने में नहीं चिंतन होगा। अपसारी चिंतन, आलोचनात्मक चिंतन, स्वली चिंतन और अभिसारी चिंतन। तो पाँच को दो से गुणा करेंगे, पाँच इंटू दो बराबर अपन कितना आंसर बताएंगे, दस। तो ये दस हमने जो बताया दिए गए तथ्यों के आधार पर बताया है, इसलिए साथियों ये अभिसारी चिंतन का उदाहरण होगा। चौथा विकल्प दो सौवें क्वेश्चन में सही है। तो ये आज का टेस्ट पूरा हुआ। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का।